Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा ऑफिशियल अपडेट आ रहा है। जैसा कि आपको पता है कि 2023 में जीडीसी की 10,000 से ज़्यादा पदों पर वैकेंसी आई थी और फर्स्ट टाइम जीडीसी का जो एग्ज़ाम है वो सेंट्रलाइज्ड वे में कराया जा रहा था, यानी कि सभी जोन का जो एग्ज़ाम है वो एक साथ कराया जा रहा था। लेकिन रेलवे का फेलियर आप लोग देख सकते हैं। अगर मैं बात करूं तो I think 2 लाख के अराउंड उसमें एप्लीकेशन थे और उन 2 लाख स्टूडेंट का एग्ज़ाम भी रेलवे सेंट्रलाइज्ड मैनर में नहीं करा पाया था। तो यहाँ पर जो एग्ज़ाम कैलेंडर की बात रेलवे की तरफ से की जा रही है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इस एग्ज़ाम कैलेंडर को रेलवे कैसे फॉलो कर पाएगा। जैसे कि आपको पता है कि जीडीसी का एग्ज़ाम है 15 दिसंबर से स्टार्ट हुआ था और पहले ही दिन एग्ज़ाम में बड़ी धांधली देखने को मिली थी और बहुत सारे सेंटर्स पे एग्ज़ाम नहीं हो पाया था, जिसके कारण जो बाकी के एग्ज़ाम थे सोलह सत्रह के या फिर I think अट्ठारह को था, मेरे को कंफर्म नहीं है, लेकिन वो एग्ज़ाम को जो है वो कैंसिल कर दिया गया था। तो यहाँ पर एक लंबे इंतज़ार के बाद नोटिस सामने आया है, यानी कि स्टूडेंट बहुत दिनों से वेट कर रहे थे कि जीडीसी एग्ज़ाम को लेकर कोई अपडेट आए, तो फाइनली यहाँ पर एक अपडेट आ चुका है और आ, रेलवे बोर्ड की तरफ से एक नोटिस यहाँ पे जारी हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं, government of India ministry of railway, और 20 फरवरी 2024 का नोटिस है। यहाँ पर आप लोग डेट भी देख सकते हैं और सभी जनरल मैनेजर को लिखा गया है ऑल जोन के सब्जेक्ट में आप देख लीजिए कंडक्ट ऑफ जीडीसी एग्जामिनेशन। तो यहाँ पे बात हो रही है जीडीसी एग्जामिनेशन के बारे में। अगर देखें यहाँ पर तो बोला गया है कि zonal railways were advise by RBE number to notify GDC vacancy for four post of ALP, J technician and train manager, यानी कि 4 पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई थी, आपको पता है। And was further directed in the said that instruction that a common exam shall be held for all zonal railways. The plan exam has not been concluded due to unforeseen circumstances, यानी कि ये लोग कह रहे हैं कि जो है सेंट्रलाइज्ड वे में एग्ज़ाम कराने का प्लान बनाया गया था, लेकिन कुछ सिनेरियोज के कारण वो प्लान जो है वो फेल हो गया है। In the mean time some of the zonal railways have sought board permission to hold GDC examination at railway level, और उसके बाद आगे के जो एग्ज़ाम है उसको रोका गया था। The matter has been considered carefully and it has been decided to waive the condition of a common examination, यानी कि जो सेंट्रलाइज्ड कॉमन एग्जाम लेने की जो बात थी उसको विड्रॉ किया जा रहा है, यानी कि उस डिसीजन को जो है वेव ऑफ किया जा रहा है। It is directed that zonal railways which are experiencing difficulty due to shortage of employ in notified category. देखो यहाँ पे दो चीज़ें निकलती हैं। कहा जा रहा है कि जो भी जोन ऐसा है जो शॉर्टेज को फेस कर रहा है एम्प्लॉयज़ की, वो क्या कर सकता है, are permitted to hold the GDC examination as held earlier at their own level, यानी कि जो भी जोन यहाँ पर एम्प्लॉयज़ की कमी को महसूस कर रहा है, शॉर्टेज जहाँ पर बहुत ज़्यादा है, वो अपने जोनल लेवल पर एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकता है। यानी कि एक कहावत है पुरानी कि सुबह का भूला शाम को अगर घर आ जाए तो उसको भूला नहीं कहते, और ये वही कुछ यहाँ पर हालात दिखाई दे रहे हैं। रेलवे ने पहली बार इसको सेंट्रलाइज वे में कराने की कोशिश की थी, लेकिन वो हो नहीं पाया है। अब दोबारा से बोला जा रहा है कि सभी जो है अपने अकॉर्डिंग अपने जोनल लेवल पर ही एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकते हैं, क्योंकि शॉर्टेज बहुत ज़्यादा है एम्प्लॉयज़ की। और देखो, इस शॉर्टेज से एक और चीज़ पता लगती है कि रेलवे में नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, लेकिन ओपन मार्केट में वैकेंसीज नहीं दी जा रही हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ये जीडीसी एग्जाम को लेकर पूरा अपडेट आया था, पूरी तरह से ऑफिशियल नोटिस है। अब इसको मैं थोड़ा सा शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। जीडीसी एग्जाम कंडक्ट हुआ था 15 दिसंबर को, लेकिन एग्ज़ाम प्रॉपर नहीं होने के कारण उसको विड्रॉ कर दिया गया था, आगे एग्ज़ाम नहीं कराए गए थे। अब यहाँ पर जो है नोटिस दिया है कि जिस जोन में भी ज़्यादा कमी है वो अपने जोनल लेवल पे एग्ज़ाम करा ले, यानी कि जो सेंट्रलाइज वाला मामला था ये साइड हो गया है और जोनल लेवल पर ही एग्ज़ाम आपका जीडीसी का कंडक्ट होगा। दूसरा यहाँ पर सवाल ये भी उठा था जहाँ जिन लोगों का एग्ज़ाम 15 तारीख को हो चुका था क्या वो कैंसिल होगा? तो देखो, इस कंडीशन को देखते हुए तो कैंसिल होना तय है। बाकी अभी कैंसिलेशन को लेकर ऑफिशियल नोटिस नहीं है। बाकी जहाँ तक मुझे लगता है सभी का एग्जाम जोनल लेवल पे अब अलग अलग ही कराया जाएगा और 15 तारीख को जिनका एग्जाम हुआ था उनका भी दोबारा लिया जाएगा। दूसरा यहाँ से पॉइंट ये निकलता है कि बहुत बड़ी संख्या में शॉर्टेज है, और शॉर्टेज भी किन की है, ये जो चारों पोस्ट आई थी ALP, JE, Technician और गुड्स गार्ड की शॉर्टेज बहुत ज़्यादा है और शॉर्टेज के बावजूद भी रेलवे ओपन मार्केट में वैकेंसीज नहीं दे रहा है। तो ये ऑफिशियल अपडेट आया था, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।